चोट पर सियासी युद्ध छिड़ चुका है, लेकिन हम आपको बताएं Mamata Banerjee आज अस्पताल में रही, आपने देखी उनकी तस्वीरें। वहां से एक वीडियो बयान जारी करके उन्होंने कहा कि सीने में, पैर में दर्द है, लेकिन उन्होंने ये अपील की कि शांति बनाए रखे। इधर बीजेपी, कांग्रेस सब घेरते रहे दिन भर।
चार तस्वीरों में Bengal की पूरी सियासत आज घूमती रही। पहली तस्वीर हॉस्पिटल में इलाज करा रही Mamata Banerjee की, दूसरी तस्वीर हमले के आरोप के बाद Bengal में जगह जगह हो रहे TMC कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन की, तीसरी तस्वीर Mamata Banerjee के लिए मंदिरों में हो रही प्रार्थना की और चौथी तस्वीर हमले के आरोप पर पश्चिम Bengal में हो रही जबरदस्त सियासत की। सियासत अपनी जगह और सच्चाई अपनी जगह। एक बात सौ फीसदी सत्य है कि मुख्यमंत्री Mamata Banerjee के पैर में फ्रैक्चर है और हमले के आरोप की जांच जारी है। पूरे मामले पर आज Mamata Banerjee ने हॉस्पिटल से वीडियो मैसेज जारी कर बड़ा बयान दिया है। आपको बहुत गौर से Mamata Banerjee के एक एक शब्द को सुनना चाहिए।
এটা ঠিক যে কালকে খুব জোর আমার লেগেছিল এবং আমার হাত পায়ে চোট আছে, বোন ইনজুরি আছে, লিগামেন্টে আছে। আর কালকে আমার মাথা এবং চেস্টে খুব পেনও হয়েছে। এত বড় একটা চোট লাগার পরে আমার গাড়ির বনেটের উপরে আমি দাঁড়িয়ে নমস্কার করছিলাম, ন্যাচারালি তখন এমন জোরে চাপ আসে। এমন কিছু করবেন না যাতে মানুষের কোনো অসুবিধে হয়। আমি আশা করি দু তিন দিনের মধ্যে আমি আবার নিজের ফিল্ডে ফিরে যেতে পারবো। তবে হয়তো পায়ের প্রবলেম থাকবে, কিন্তু আমি ম্যানেজ করে নেবো। আমার মিটিং টিটিং আমি কিছুই নষ্ট করবো না, বাট হয়তো আমাকে কিছুদিন হুইল চেয়ারে ঘুরতে হবে, সেটা আপনাদের সহযোগিতা চাইব।
Mamata Banerjee ने शांति बनाए रखने की अपील की और बड़ी बात यह बताई कि चौदह मार्च तक एक बार फिर वो लोगों के बीच में होंगी, यानी चुनाव प्रचार करेंगी, वो भी व्हील चेयर पर। लेकिन सियासत में जुबानी जंग जारी है।
अटैक करने वाला आदमी कोई हवा में तो आके अटैक नहीं किया, उस वो भूत तो नहीं था कि भूत आके अटैक कर गया, तो उसको पकड़ना भी चाहिए था। Mamata Banerjee ने फिर एक सिंपैथी लेने के लिए नाटक किया और कुछ नहीं।
যে বিশৃঙ্খল করবার চেষ্টা, মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর আক্রমণ, আইন শৃঙ্খলার অবনতি করবার যে চেষ্টা।
Mamata Banerjee के आरोप के बाद एफ I R दर्ज हो चुकी है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि किन धाराओं में केस दर्ज हुआ, क्योंकि इसे लेकर भी टीएमसी हमलावर है। पूर्वी मेदिनीपुर में अज्ञात लोगों के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ इकतालीस के तहत गलत तरीके से रोकना, आईपीसी की धारा तीन सौ तेईस यानी जानबूझकर चोट पहुंचाना, आईपीसी की धारा तीन सौ पच्चीस यानी स्वेच्छापूर्वक किसी को गंभीर चोट पहुंचाना।
আমি মনে করি যে নির্বাচন কমিশন নিরপেক্ষ কাজ করছে না, তার কারণ যে মুহূর্তে ওনারা ডিজি বদলালেন তারপরেই এত বড় ঘটনা ঘটলো। It's very unfortunate.
Mamata Banerjee के जख्मी होने को लेकर दो तरह की थियोरी सामने आ रही है। पहली थियोरी, हमला हुआ जैसा Mamata Banerjee ने और टीएमसी ने आरोप लगाया है। दूसरी थ्योरी, हादसा। हम आपको वो वीडियो दिखाएंगे जिसमें पूरा सच कैद है, लेकिन उससे पहले चुनाव आयोग पहुंचे टीएमसी और बीजेपी के आरोपों को समझिए। टीएमसी का आरोप नंबर एक, डीजीपी को हटाया और अगले दिन हमला। टीएमसी का आरोप नंबर दो, Mamata Banerjee की जान को गहरी साजिश से खतरा। टीएमसी का आरोप नंबर तीन, घटना के वक्त लोकल एसपी के गायब होने पर शक। बीजेपी का आरोप नंबर एक, मुख्यमंत्री के काफिले में एम्बुलेंस कहां थी। बीजेपी का आरोप नंबर दो, आपातकाल के लिए कौन सा हॉस्पिटल चुना गया था। बीजेपी का आरोप नंबर तीन, क्यों Mamata Banerjee को कोलकाता जाना पड़ा। बीजेपी का आरोप नंबर चार, सुरक्षा में तैनात पुलिस वाले क्या कर रहे थे।
क्रोनोलॉजी समझ लीजिए। मार्च दस तारीख एक बीजेपी सांसद पांच बजे पोस्ट किया था। आप समझ जाएंगे शाम के पांच बजे के बाद क्या होने वाला है। और कल छह बजे Nandigram में ममता दी के साथ ये हादसा हुआ।
मुझे लगता है कि चुनाव आयोग को चाहिए कि उनके द्वारा उम्मीदवार के पीछे चल रहे वीडियो में ऐसा क्या आया है उसको सार्वजनिक करना चाहिए। जनता को पता लग जाएगा कि उसमें कौन है।
चुनाव आयोग के दफ्तर से लेकर एसएसकेएम हॉस्पिटल तक आज सिर्फ Mamata Banerjee पर हुए हमले की चर्चा होती रही। टीएमसी के बड़े बड़े नेता ममता का हाल जानने के लिए हॉस्पिटल पहुंचे। टीएमसी की नेता और फिल्म स्टार मिमी चक्रवर्ती जब Bengal सीएम से मिलने पहुंची तो उनकी आंखें छलक उठी। जुझारू ममता आज हॉस्पिटल में और घटना को लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों तरफ से टिप्पणियां आ रही हैं।
এটা ঠিক যে কালকে খুব জোর আমার লেগেছিল।
ये भाजपा पे अगर आरोप लगे हैं तो भाजपा पे का तो ये रहा है इतिहास कि चुनाव जीतने के लिए वो कोई भी हथकंडे जो हैं वो अपना सकते हैं और लगातार वो लोग करते रहे हैं।
कई बार चोट का शिकार हुई है, लेकिन वायरल करने की क्यों जरूरत होते हैं? वायरल करने की इसलिए जरूरत होती है कि Bengal के लोग को भावुक लोग होते हैं ज्यादा, उनको ये लगेगा कि आह हमारे घर के एक लड़की को, हमारा घर की एक बहन को इससे की चोट लगे और वो भी एक साजिश की शिकार बने, चलो उनको वोट दिया जाए। बस यही इनका असली मुद्दा है।
Mamata Banerjee ने हमले का आरोप लगाया है। ये वीडियो उसी वक्त का है जब घटना हुई। आप वीडियो में देख सकते हैं कि यहीं पर ममता को चोट लगी। ममता का आरोप है कि इसी भीड़ में मौजूद चार से पांच लोगों ने प्लान के तहत हमला किया। अब पुलिस जांच कर रही है।
ममता का काफिला इसी तरफ से गुजर रहा था और ठीक इस जगह पर जब आती है Mamata Banerjee तो ऐसे वो दरवाजा खोल लेती हैं और उनका एक हिस्सा बाहर की ओर होता है और दरवाजा खुला रहता है, पांव बाहर रहता है और अचानक ठीक इसी जगह पे, यहाँ पे जो पोल है, ठीक इसी जगह पे ये घटना होती है। अब ये पोल से टकराकर वापस ममता के पांव पे लगा है, उनके हाथ में लगा है या फिर भीड़ की वजह से लगा है, ये साफ नहीं है।
बीजेपी और कांग्रेस इसे ममता का चुनावी हथकंडा बता रही, सहानुभूति बटोरने का इमोशनल कार्ड बता रही। अब सवाल है कि Mamata Banerjee पर हमला हुआ या फिर वो हादसे का शिकार हुई। विरोधियों के आरोप अपनी जगह हैं, लेकिन जब तक पुलिस की जांच पूरी नहीं होती तब तक किसी नतीजे पर पहुंचना जल्दबाजी होगी, यानी बहुत जल्द दूध का दूध और पानी का पानी होगा। Nandigram से अनुपम मिश्र के साथ इंद्रजीत कुंडू, कोलकाता, aaj tak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।